हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Periods बार बार क्यों आते हैं या फिर महीने में दो बार पीरियड आने के क्या कारण होते हैं, इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे। Periods हर महीने आते हैं, पर अगर मासिक धर्म में अगर आपको कोई भी गड़बड़ी होती है या हार्मोनल प्रॉब्लम होती है या ऐसे कई सारे कारण होते हैं जिसकी वजह से अगर उनमें बदलाव आता है तो आपके पीरियड साइकिल डिस्टर्ब हो सकती है। पीरियड आपके महीने में दो बार तीन बार भी आ सकते हैं। ऐसे कई सारे पेशेंट हैं जिनके अभी Periods से वो पीरियड आए और वो फ्री हुई फाइव सेवन डेज में, उसके कुछ ही दिनों के बाद में आठ दस दिन का गैप गया, फिर से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। तो फिर पेशेंट अचानक से इतने स्ट्रेस में आ जाती है कि मुझे ऐसा क्यों हुआ, पहली बार हुआ है, पहले कभी ऐसा नहीं हुआ, तो अभी मुझे ऐसी क्या प्रॉब्लम हो गई है जिसकी वजह से मुझे बार बार पीरियड आने लगे हैं। वो पीरियड में ब्लीडिंग भी अच्छी खासी हो रही है, तो पेशेंट बिल्कुल परेशान हो जाती है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आपको ज़रूर से ये पता होना चाहिए कि मंथ में दो से तीन बार पीरियड आने के क्या कारण होते हैं और अगर आपको भी ऐसी समस्या हो रही है तो उससे हम कैसे डील करें और आपको जल्दी से अपने नज़दीक की गायनिक से मिलना चाहिए और जो भी डायग्नोस होता है उसका ट्रीटमेंट आपको लेना चाहिए। जैसे कि बिना वजह तो किसी के भी पीरियड महीने में दो बार नहीं आ सकते हैं। मान लो हार्मोन इनबैलेंस के कारण हो रहे हैं या फिर थायराइड के कारण हो रहे हैं, और भी कई सारे रीजन है जिसके बारे में हम आगे डिटेल में जानने वाले हैं। किसी भी वजह से अगर आपके पीरियड मंथ में दो बार आ रहे हैं तो आपके डॉक्टर पूरी हिस्ट्री जानेगी, उसके बाद में क्या रिपोर्ट्स में निकल के आ रहा है, नॉर्मल वजह से हो रहा है या कोई एबनॉर्मलिटी डिटेक्ट हो रही है। जनरली आपके कुछ ब्लड टेस्ट और अल्ट्रासाउंड करवा के देखा जाता है कि ऐसी क्या वजह जिसकी वजह से आपके पीरियड दो बार आ रहे हैं। तो जो भी डायग्नोस होता है उसी के आधार पर ट्रीटमेंट आपको दिया जाएगा और उसको आप लीजिए, बहुत जल्दी से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो हम जानते हैं कि मंथ में दो बार Periods आने के मुख्य कारण क्या होते हैं। सबसे पहला कारण होता है कि अगर आप लंबे समय से कोई कंट्रासेप्टिव पिल्स का यूज़ कर रही हैं और अगर अभी हाई डोज लेने लगी है आप, या फिर आपने बीच में उसको छोड़ दी, तो उसके कारण से भी आपके पीरियड मंथ में दो बार आ सकते हैं। यानी कि जो इमरजेंसी कंट्रासेप्टिव पिल्स होती है वो तो एक होती है, पर ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स जो होती है वो ट्वेंटी वन डेज की होती है। तो ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स को आपको पर डे एक टैबलेट लेना होता है और ट्वेंटी वन डेज तक उसको कंटिन्यू लेना होता है। वो जब आप मेडिसिन बंद करते हैं तो चार पाँच दिन के बाद में Periods आ जाते हैं। पर कई महिलाओं को अगर सूट नहीं होती उसको लेने के बाद में, जैसे जी मचल रहा, चक्कर, घबराहट, बेचैनी, अजीब सी फीलिंग आ रही है, तो पेशेंट उसको बीच में रोक देती है। तो उसके कारण भी पेशेंट के जैसे ही मेडिसिन बंद करते हैं पीरियड स्टार्ट हो जाते हैं। तो एक तो सबसे मुख्य कारण ये होता है कि अगर आप कोई भी बर्थ कंट्रोल पिल ले रही है और आपने उसको बीच में छोड़ दिया है तो उसके कारण भी आपके पीरियड आना एक नॉर्मल बात होती है, उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। वो आपके चार पाँच दिन पीरियड रहेंगे, उसके बाद में अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। दूसरा मुख्य कारण होता है कि आपके यूट्रस में कोई फाइब्रॉइड, रसोली या गांठें हैं। फाइब्रॉइड क्या होता है, यूट्रस में गांठें बन जाती है, तो उसके कारण भी बार बार उससे ब्लीडिंग होती रहती है, जिसके कारण आपको महीने में दो बार तीन बार पीरियड आ सकते हैं। जिस भी महिला को फाइब्रॉइड्स होते हैं तो उसमें आ, कुछ लक्षण भी दिखाई देता है, जहाँ दर्द होता है, जहाँ भी आपके रसोली या गांठें या फाइब्रॉइड है वहाँ आपको काफ़ी पेन रहता है और ये अल्ट्रासाउंड से हम इजीली पता कर सकते हैं कि आपको फाइब्रॉइड है। तीसरा मुख्य कारण होता है कि आपके हार्मोन में चेंजेस आ रहा है, बदलाव आ रहा है, यानी कि आपका थायराइड हार्मोन्स का लेवल या तो बढ़ गया है या कम हो गया, जिसके कारण भी आपके Periods मंथ में दो से तीन बार आ सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट हमारा कारण होता है कि अगर कि प्रोलैक्टिन हार्मोन्स की अगर आ, मात्रा बढ़ गई है, प्रोलैक्टिन इंक्रीज हो गया है, तो ऐसी कंडीशन में भी आपके Periods बार बार आ सकते हैं। या फिर जल्दी ही आपका Periods बंद होने वाले हैं। कई बार मेनोपॉज की जो कंडीशन आती है, यानी कि जैसे आपने सुना होगा महिलाओं की एज चालीस के ऊपर कभी भी मेनोपॉज आ सकता है महिलाओं को। वैसे नॉर्मली पैंतालीस साल के ऊपर महिलाओं के Periods आना बंद हो जाते हैं, तो उसको बोलते हैं मेनोपॉजल जो कंडीशन आ जाती है, तो उसके कारण भी कई बार जल्दी जल्दी पीरियड आने लगते हैं और उसके कुछ महीनों के बाद में महिलाओं के Periods अपना बंद हो जाते हैं, चले जाते हैं। इसके बाद में आपको पीसीओडी, पीसीओएस या अगर आपकी कोई ख़राब लाइफ स्टाइल है, यानी कि रात में बहुत देर रात तक आप जाग रहे हैं, फिर बहुत लेट तक आ, सो रहे हैं, आप कोई एक्सरसाइज नहीं करते हैं, आप जंक फूड ज़्यादा खाते हैं, चाइनीज़ फूड खाते हैं, तो ऐसे कुछ गलत आदतों के कारण भी आपके पीरियड मंथ में दो बार आ सकते हैं। अब हम जानते हैं कि इसका हम डायग्नोज कैसे करें। तो जब भी आपको मंथ में अगर दो बार पीरियड आए हैं तो सबसे पहले तो आपको अपने नज़दीकी डॉक्टर को दिखाना है। डॉक्टर आपका अल्ट्रासाउंड और ब्लड टेस्ट करवाएंगे, जिसमें हार्मोन्स के टेस्ट भी रहेंगे, आपका हीमोग्लोबिन यानी कि सीबीसी, ये सब करवा के देखेंगे, थायराइड, एलएच हार्मोन्स सारे टेस्ट करवा के देखेंगे कि कहाँ क्या मिस्टेक आ रही है। मान लो अल्ट्रासाउंड भी नॉर्मल है और आपकी रिपोर्ट भी सारी नॉर्मल है, कई पेशेंट के सब कुछ नॉर्मल आती है, बस उनको प्रॉब्लम होती है कि मेरे पीरियड दो बार आ रहे हैं, बाकी इसके अलावा मुझे कोई समस्या नहीं है।
तो ऐसे में आपके डॉक्टर आपको हार्मोन्स के टैबलेट प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, जैसे कि ओवरोल जी, ओवरोल एल, माला डी, माला एन, इस टाइप की कई सारी मेडिसिन आती है जो कि डॉक्टर आपको थ्री मंथ तक कंटिन्यू लेने को बोल सकते हैं और ये हम Periods के पाँचवें दिन से स्टार्ट करवाते हैं। ट्वेंटी वन डेज की थेरेपी होती है। इसके साथ में आपको डॉक्टर यूटेराइन टॉनिक भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, जैसे एम टू टोन, ईवी केयर, फेमिटोन, ल्यूकोल, बहुत सारी यूटेराइन टॉनिक आती है जो कि बच्चादानी को मजबूत करती है। अगर यूट्रस में कोई इन्फेक्शन है, फाइब्रोइड गांठ है, तो ये काफ़ी हद तक आ, इस समस्या को ठीक कर देती है। इसके बाद में आपको कुछ एंटीबायोटिक्स भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। अगर आपको दर्द है तो पेन किलर भी देते हैं, गैस के लिए भी देते हैं। तो ये तो हो गया ट्रीटमेंट की बात। अगर मान लो आपको बार बार ऐसी समस्या हो रही है तो आपको कंसल्ट तो करना ही है, साथ में आपको परहेज भी रखना है और ऐसी चीज़ें ना खाएं जिससे कि आपकी ब्लीडिंग और ज़्यादा तेज़ हो जाए, जैसे कि हल्दी वाला दूध नहीं पीना है, पाइनएप्पल पपाया नहीं खाना, ज़्यादा चाय कॉफ़ी भी नहीं लेना है, क्योंकि ये भी बॉडी में गर्मी बढ़ाते हैं और जैसे अगर आपकी बॉडी में गर्मी बढ़ेगी तो आपके Periods और तेज़ होने लगेंगे, तो आपको और ज़्यादा समस्या हो सकती है। बाकी आप ज़्यादा गैस बनने वाले खाना भी नहीं खाना है आपको, जैसे कि समोसा, कचौरी, जंक फूड वगैरह ये नहीं लेना है। आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद में कुछ एक्सरसाइज स्टार्ट कर सकती है, जो भी डॉक्टर आपको रिकमेंड करे वो आप स्टार्ट करिए। उसके बाद में जो भी दवाइयाँ डॉक्टर आपको दे रहे हैं वो खाना है, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है, हेल्दी डाइट का चुनाव करना है, हरी पत्तेदार सब्जियाँ लेना है और ऐसे फ्रूट्स लो जिससे कि ब्लड की कमी ना हो, जैसे कि अनार, गाजर, चुकंदर का जूस। उसके बाद में जितने भी लाल फल होते हैं सारा आपको लेना है ताकि आपको ब्लड की कमी नहीं हो और आप हेल्दी बनी रहे।